हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय Muhavare aur lokoktiyan। सबसे पहले पढ़ते हैं मुहावरे क्या होता है। तो बच्चों, यहाँ पर दो चित्र हैं, आइए इन्हें पढ़ें। पहले चित्र में सुरेश ने विजय से पैसे उधार मांगे तो उसने अंगूठा दिखा दिया, और दूसरे चित्र में परीक्षा में प्रथम आने पर मृदुल का अंग अंग मुस्काने लगा। तो बच्चों, उपयुक्त वाक्यों में आए रंगीन शब्द विशेष अर्थ प्रकट कर रहे हैं, इन्हें मुहावरे कहते हैं। मुहावरे वे वाक्यांश होते हैं जिनके शब्दों को सामान्य रूप से न लेकर किसी विशेष अर्थ में लिया जाता है। उस अर्थ को समझने पर ही उस बात की गहराई को समझा जा सकता है। मुहावरों का प्रयोग वाक्य में ही होता है। वाक्यांश होने के कारण इनका प्रयोग स्वतंत्र रूप से नहीं कर सकते। मुहावरे के प्रयोग से भाषा सुंदर, रोचक और प्रभावशाली बन जाती है। तो बच्चों, हम जब वाक्य में थोड़े विशेष अर्थ प्रकट करने वाले कुछ शब्द जोड़ते हैं तो उन्हें हम मुहावरे कहते हैं। वे वाक्यांश जिनके प्रयोग से साधारण अर्थ विशेष अर्थ में बदल जाता है, मुहावरे कहलाते हैं। छोड़ अर्थ सामान्य जो पावे अर्थ विशेष, ज्यों मुहावरा लोहा लेना कहे कवि सर्वेश। तो ये कथन लिखा सर्वेश कांत वर्मा ने। आइए बच्चों, कुछ प्रचलित मुहावरे उनके अर्थ व वाक्य प्रयोग सहित निम्नलिखित पढ़ते हैं। तो सबसे पहला है आग बबूला होना यानी बहुत क्रोधित होना। वाक्य है, मनोज परीक्षा में फेल हो गया तो उसके पिताजी आग बबूला हो गए। उंगली पर नचाना यानी इच्छा अनुसार काम करवाना। राजू अपने नौकर को उंगली पर नचाता है। मुंह में पानी आना यानी ललचा जाना। गाजर का हलवा देखकर नैना के मुंह में पानी आ गया। आकाश पाताल एक करना, कोई उपाय न छोड़ना। आयशा ने परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए आकाश पाताल एक कर दिया। अंग अंग मुस्कुराना यानी बहुत आनंदित होना। आज माँ ने आकांक्षा की पसंद की कॉफी बनाई तो उसका अंग अंग मुस्कुराने लगा। कलेजे पर सांप लोटना यानी ईर्ष्या से जलना। पड़ोसी की नई कार देखकर शर्मा जी के कलेजे पर सांप लौट गए। आगे है अंधे की लाठी होना यानी एकमात्र सहारा। नाना जी जब बीमार हुए तो उर्मिला उनके लिए अंधे की लाठी बन गई। खरी खोटी सुनाना यानी बुरा भला कहना। हमारे स्कूल की टीम मैच हार गई तो प्रधानाचार्य जी ने टीम के कप्तान को खरी खोटी सुनाई। कान भरना यानी चुगली करना। कान भरना अच्छी बात नहीं है।
आँखों में धूल झोंकना यानी धोखा देना। पुलिस की आँखों में धूल झोंक कर चोर भाग गया। तो बच्चों, आइए पढ़ते हैं कुछ अन्य मुहावरे और उनके अर्थ। मुहावरा है उल्टी गंगा बहाना यानी कि रीति विरुद्ध काम करना। लाल पीला होना, बहुत गुस्सा करना। दांत कटी रोटी होना यानी कि घनिष्ठ मित्रता होना। घी के दिए जलाना, खुशियाँ मनाना। हथियार डालना, हार मान लेना। अंगूठा दिखाना, इनकार करना। और नाक रगड़ना यानी कि गिड़गिड़ाना। तो बच्चों, ये थे कुछ उदाहरण मुहावरे के। आइए पढ़ते हैं कि लोकोक्तियाँ क्या होती हैं। तो यहाँ पर भी दो चित्र हैं। पहले चित्र में लिखा है जिसकी लाठी उसकी भैंस, और दूसरे चित्र में लिखा है जिस सिर मुड़ावे ही ओले पड़े, यानी कि सिर मुड़ाते ही ओले पड़े। तो ये कुछ लोकोक्तियाँ हैं। तो बच्चों, ऊपर लिखे वाक्यों का अर्थ अपने शब्दों से हटकर कुछ विशेष है, इन्हें लोकोक्ति कहते हैं। लोकोक्ति का अर्थ है लोक यानी लोग, उक्ति यानी कि प्रचलित बात, जो बहुत समय से प्रचलित बात लोगों ने बोली है उन्हें हम लोकोक्तियां कहते हैं। समाज में लोगों के बीच कुछ कथन काफी प्रचलित होते हैं। अपनी बात के समर्थन में लोग इन कथनों का प्रयोग करते हैं। ऐसे कथन लोकोक्ति या कहावत कहलाते हैं। इसको लोग आम बोलचाल की भाषा में प्रयोग करते हैं। अनुभव यानी लोगों के अनुभव पर आधारित कथन को लोकोक्ति कहते हैं। लोकोक्ति व मुहावरे में अंतर क्या है बच्चों? कि मुहावरा वाक्य का अंश होता है और इसका प्रयोग वाक्य के बीच में कहीं भी किया जा सकता है, किंतु लोकोक्ति वाक्य का अंश नहीं होता। इसका प्रयोग किसी कथन के समर्थन में स्वतंत्र रूप से होता है। इसका अर्थ भी स्पष्ट होता है। वाक्यों में प्रयोग करने पर भी लोकोक्तियों के रूप में कोई परिवर्तन नहीं होता। कुछ प्रचलित लोकोक्तियां उनके अर्थ व वाक्य प्रयोग सहित निम्नलिखित हैं, आइए नहीं पढ़ें। जैसे खोदा पहाड़ निकली चुहिया, यानी मेहनत अधिक लाभ कम। रमा परीक्षा में आए हुए सभी प्रश्नों के उत्तर लिखकर आई, परंतु उसके अंक दस में से चार ही आए। इसे ही कहते हैं खोदा पहाड़ निकली चुहिया। आगे है उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, यानी कि अपराधी द्वारा निरपराध पर दोष लगाना। राजेश ने सोहन से पैसे उधार लिए और जब सोहन ने उससे पैसे वापस मांगे तो उसने वापस नहीं किए और उससे लड़ने लगा। इसे कहते हैं उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। आगे है अंधे के हाथ बटेर लगाना, यानी कि बिना प्रयास के कोई वस्तु प्राप्त होना। मोहन को सड़क पर लॉटरी का टिकट पड़ा मिला और उस टिकट पर इनाम निकल गया। यह तो अंधे के हाथ बटेर लगने वाली बात हुई।
एक अनार सौ बीमार, यानी एक वस्तु के अनेक चाहने वाले। मेरे पास पिक्चर के दो टिकटें थे और मेरे दोस्त साथ में चलने की जिद करने लगे। इसे कहते हैं कि एक अनार सौ बीमार। आगे है बच्चों, एक तो करेला दूजा नीम चढ़ा, यानी कि स्वयं बुरा और संगति भी बुरी। अंगद पहले ही पढ़ाई में मूर्ख था, ऊपर से उसे गलत बच्चों का साथ मिल गया। इसे कहते हैं एक तो करेला दूजा नीम चढ़ा। काला अक्षर भैंस बराबर, यानी बिल्कुल अनपढ़ होना। अनुराग को अंग्रेजी पढ़नी नहीं आती और उसके मामा जी ने उसे अंग्रेजी में कहानियों की किताब उपहार में दे दी। इसके लिए तो काला अक्षर भैंस बराबर है। आगे है आ बैल मुझे मार, यानी मुसीबत मोल लेना। आज के मैच में खिलाड़ी अपने ही पोस्ट में गोल मारकर आ बैल मुझे मार की कहावत को सच साबित कर दिया। लातों के भूत बातों से नहीं मानते, यानी दुष्ट व्यक्ति बिना दंड दिए नहीं मानते। मास्टर जी ने बच्चों को कई बार प्यार से समझाया, पर बच्चे समझने को तैयार नहीं हैं। सच है, लातों के भूत बातों से नहीं मानते। घर का भेदी लंका ढाए, यानी आपसी फूट से हानि होना। राजकुमार ने गुंडों को बता दिया कि उसका भाई कब ऑफिस जाता है। गुंडों ने रास्ते में उसके भाई की पिटाई कर दी। इसे कहते हैं कि घर का भेदी लंका ढाए। ऊंची दुकान फीका पकवान, यानी नाम ऊंचा लेकिन काम छोटा। बहुत नाम सुना था बल्लू के लड्डू का, पर उसके लड्डू बिल्कुल भी स्वादिष्ट नहीं थे। सच ही कहा है, ऊंची दुकान फीका पकवान। आइए बच्चों पढ़ते हैं कुछ अन्य लोकोक्तियां और उनके अर्थ। लोकोक्ति जैसे घर की मुर्गी दाल बराबर, उसका अर्थ है अपने पास उपलब्ध वस्तु की कद्र ना होना। दूर के ढोल सुहावने, यानी दूर की वस्तुएं अच्छी लगती हैं। अंत भला तो सब भला, यानी अच्छे का परिणाम अच्छा होता है। एक पंथ दो काज, यानी एक साथ दो काम करना। आम के आम गुठलियों के दाम, यानी हर तरफ से लाभ ही लाभ होना। चोर की दाढ़ी में तिनका, यानी कि अपराधी व्यक्ति स्वयं भयभीत रहता है। चिराग तले अंधेरा, अपनी बुराई न दिखना। एक अनार सौ बीमार, यानी एक वस्तु के कई ग्राहक। तो बच्चों ये थे मुहावरे और लोकोक्तियां। आइए दोहराएं। वे वाक्यांश जिनके प्रयोग से साधारण अर्थ विशेष अर्थ में बदल जाता है मुहावरे कहलाते हैं। मुहावरों के प्रयोग से भाषा सुंदर, रोचक और प्रभावशाली बन जाती है। लोकोक्ति का अर्थ है लोगों के बीच प्रचलित कथन। इसका प्रयोग अपनी बात के समर्थन में किया जाता है। तो बच्चों आशा करती हूँ कि आपको यह अध्याय समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।